नमस्कार, मैं हूँ आयुषी वत्स और आप देख रहे हैं GCP News और एक नज़र दिन भर की खबरों पर। सुपौल में मामूली विवाद में शराबी बाप ने जवान बेटे को चाकू घोंपा, इलाज के दौरान मौत। भारी लापरवाही। औरंगाबाद में कोविड 19 वैक्सीनेशन के लिए आई कोविशील्ड की दो हज़ार सात सौ निन्यानवे डोज बर्बाद। बिहार में ऑक्सीजन की किल्लत पर पटना हाई कोर्ट सख्त, केंद्र को निर्देश, दो दिन में एक मेडिकल टीम भेजे। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने बिहार में बढ़ते कोरोना संक्रमण के बीच लोगों को लिखा खुला पत्र। समस्तीपुर में हादसा, गंडक नदी में नहा रहे पाँच बच्चे डूबे, एक की मौत और चार बाल बाल बचे। बिहार की इंजीनियरिंग कॉलेजों में इस बार फिर देर से शुरू होगी दाखिला। डीएमसीएच में मरीज की मौत पर हंगामा, परिजनों और डॉक्टरों के बीच हाथापाई के बाद काम बंद। बिहार में 121 लोगों की कोरोना से मौत पर स्वास्थ्य विभाग कह रहा सिर्फ चौवन लोगों की गई है जान। कोरोना प्रोटोकॉल को लेकर प्रशासन सख्त, हाजीपुर में नियम के उल्लंघन पर बहत्तर घंटे के लिए सील हुई हार्डवेयर दुकान। गया में दो बच्चों के बाप पर चढ़ा इश्क का खुमार, छह दिन बाद नाबालिग लड़की संग हुआ गिरफ्तार। बिहार के आईएएस रविशंकर चौधरी की कोरोना से मौत, स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने किया शोक व्यक्त। औरंगाबाद जिले में ऑड इवन फॉर्मूले पर खुलेंगी दुकानें। फतेहपुर में अवैध संबंधों में रोड़ा बन रहा था पति, प्रेमी के साथ मिलकर पत्नी ने उतार दिया मौत के घाट, शव भी जलाया। 18 साल से ऊपर के लोगों के मुफ्त टीके पर खर्च होंगे 5000 करोड़ रुपए, भुगतान पर काम कर रही सरकार। नालंदा में नाइट कर्फ्यू के बावजूद बार बालाओं ने जमकर लगाए ठुमके, अधिकारियों को नहीं लगी भनक। गोपालगंज में बाइक सवार बदमाशों ने ज्वेलरी शॉप से लूटे एक करोड़ के जेवर, फायरिंग करते हुए भागे। बिहार में बस, ऑटो सहित पब्लिक ट्रांसपोर्ट में पान तंबाकू खाना पड़ेगा महंगा, देना होगा जुर्माना। पश्चिमी चंपारण में नहीं होगी ऑक्सीजन की कमी, डी क्लास दुकानों को किया सील। धन्यवाद। पल पल की ताज़ा ताज़ा तरीन खबरों के लिए लॉग इन करें www.gcpnews.in पर। ग्रामीण चहल पहल पत्रिका घर पर मंगवाने के लिए और विज्ञापन बुकिंग के लिए संपर्क करें आठ दो एक शून्य तीन चार एक शून्य आठ नौ पर। सीएम नीतीश का ऐलान, पटना आईजीआईएमएस में सभी कोरोना काम का भरोसा।